आप में से कुछ लोग जानते होंगे कि चाइना ने अपनी Digital Currency लॉन्च कर दी है। तो आइए इस वीडियो में हम जानते हैं कि Digital Currency cryptocurrency से कैसे डिफरेंट होती है। Welcome दोस्तों, मेरा नाम है नितिन और ये हमारा चैनल है finance91, जिसमें कि हम बात करते हैं फाइनेंस रिलेटेड टॉपिक्स के बारे में, चाहे वो नेशनल हो चाहे इंटरनेशनल हो। अभी हम एक करेंसीज के बारे में सीरीज पढ़ रहे हैं और ये उस सीरीज में पांचवी वीडियो है। मैं आशा करता हूं कि आपने पिछली वीडियोस भी देखी हैं, अगर नहीं देखी हैं तो आई बटन में उनके लिंक्स हैं, आप एक एक करके उन्हें देख सकते हैं। इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, इन वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें, इससे बहुत मोटिवेशन मिलती है आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियोस लेके आने के लिए। तो चलिए अब हम बात करते हैं चाइना की Digital Currency और crypto करेंसीज के बीच में डिफरेंसेस के बारे में। लेकिन आ, क्या आपको ये बात पता है कि चाइना ऑलरेडी लगभग पिछले दो साल से अपनी Digital Currency के बारे में काम कर रहा था और उसके पायलट प्रोजेक्ट्स चला रहा था अलग अलग सिटीज़ में, जहां अलग अलग सिटीज़ में लोगों को कुछ कुछ युआन दिए जा रहे थे डिजिटल मोड पे और कहा जा रहा था कि मार्केट्स में जाओ, दुकानों पे जाओ, उनसे सामान खरीदो। एक्चुअली में ये एक ट्रायल रन था, एक पायलट प्रोजेक्ट था, जिसके कारण वो अपनी जो करेंसी है उसकी स्टेबिलिटी को चेक करना चाहते थे, अपने इस पूरे इंफ्रास्ट्रक्चर और इस टेक्नोलॉजी की रोबस्टनेस को चेक करना चाहते थे कि कितनी सही चल रही है। और इन ट्रायल रन्स के बाद अब वो कई और सिटीज़ तक अपनी इस करेंसी को ले आए हैं, यानी कि चाइना ने लॉन्च कर दिया है नेशनल लेवल पे अपनी Digital Currency. ये एक बहुत बड़ा मूव है क्योंकि आ, किसी बड़े देश के लिए ये पहली बार Digital Currency लॉन्च हो रही है। यानी अगर हम ये कहें कि जो मेन लीग नेशंस हैं उनमें से पहला नेशन बन चुका है चाइना जिसने कि अपनी Digital Currency लॉन्च की है। अब हो सकता है कि आपके मन में बड़ी सारी आ, सवाल उठ रहे हो कि सर ये Digital Currency एक्चुअली में होती क्या है, क्या ये Digital Currency का मतलब वही है जैसे हम ऑनलाइन बैंकिंग करते हैं? तो इसका मैं जवाब देना चाहूँगा कि बिल्कुल भी नहीं, ये ऑनलाइन बैंकिंग की तरह नहीं है। देखिए ऑनलाइन बैंकिंग में क्या होता है कि पहले हमारी गवर्नमेंट कुछ नोट प्रिंट करती है, कॉइन्स इशू करती है, वो हमारे पास आते हैं, हम अपने बैंक में जाके जमा करते हैं और उसके बदले में हम नेट बैंकिंग करते हैं, उसके बदले में हम अपना डेबिट कार्ड चलाते हैं। यानी कि करेंसी दुनिया में होती है, एग्जिस्टेंस में होती है, बस हम उसके मोड को चेंज करके चला रहे होते हैं। लेकिन Digital Currency में ऐसा नहीं है। Digital Currency जो है वो इशू ही डिजिटल मोड पे होगी। यानी आप ये तो बात जानते हो कि जो करेंसीज इशू होती हैं वो फिएट करेंसीज होती हैं। फिएट करेंसी मतलब गवर्नमेंट की बैकिंग पे चलती हैं, लेकिन वो कागज़ पे छाप कर चलती हैं। लेकिन अब वो कागज़ पे छपाई का भी काम नहीं रहा, अब उन करेंसीज को डिजिटल मोड पे ही आपको डिलीवर कर दिया जाएगा, आपके वॉलेट में आ जाएंगी और आप उन्हें खर्च कर सकते हैं और उनके लिए कंप्लीट वही रूल्स एंड रेगुलेशंस रहेंगे जैसे कि अभी तक पेपर करेंसी के लिए रहते थे। तो आपके फ़ोन में जैसे डिजिटल नोट पड़ा हुआ है, जैसे आपके पॉकेट में नोट पड़ा होता है, बिल्कुल वैसे ही आप मान के चलें कि अब आपके फ़ोन के अंदर नोट पड़ा रहेगा और आप उसे यूज़ कर सकते हैं। एक बहुत अच्छी बात जो चाइनीज़ Digital Currency की है वो ये है कि इसके लिए इंटरनेट की यूजेज की भी ज़रूरत नहीं है। यानी अगर आपके फ़ोन में इंटरनेट नहीं भी चल रहा तो भी आप इसके थ्रू पेमेंट कर सकते हैं। जैसे कि अगर इंटरनेट नहीं चल रहा तो भी हम अपने वॉलेट में से पैसे निकाल के किसी को पेपर करेंसी दे सकते हैं। बिल्कुल उसी तरीके से ये तब भी चलेगा अगर इंटरनेट ना हो तो भी।
चाइना की ये जो Digital Currency है ये अपने आप में एक रेवोल्यूशनरी स्टेप है, क्योंकि इतनी बड़ी इकोनॉमी ने इतना बड़ा कदम उठा लिया और दुनिया में सबसे पहले, तो ये बहुत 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 बड़ी बात है, एक्चुअली में बहुत बड़ी बात है। आइए हम अपने मेन मुद्दे पे आते हैं कि क्या डिफरेंसेस हैं। आपके मन में ये सवाल भी उठ रहे होंगे कि क्या ये cryptocurrency लॉन्च कर दी है क्या चाइना ने अपनी? तो the answer is no, China ने अपनी cryptocurrency लॉन्च नहीं की है, चाइना ने अपनी Digital Currency लॉन्च करी है। आइए इन दोनों के बारे में डिफरेंसेस और डिटेल में देखते हैं। देखिए, जो डिजिटल करेंसीज होती हैं वो सी बी डी सीज कहलाती हैं, यानी सेंट्रल बैंक Digital Currency, यानी कि ये जो करेंसीज हैं ये सेंट्रल बैंक की पावर से इशू की जाती हैं, यानी इनके पीछे सेंट्रल बैंक बैठा है। तो आप इस डायग्राम में अगर आप सेंट्रलाइजेशन को देखते हैं तो यानी कि यहाँ पे बीच में सेंट्रल बैंक बैठा है और सेंट्रल बैंक ही अपनी इस करेंसी को इशू कर रहा है और वही मार्केट के अंदर घूम रही है, लेकिन उसकी सारा का सारा सेंट्रलाइज डेटा है, कंट्रोल सेंटर के पास है। आप ये कहें कि फेडरल गवर्नमेंट और जो उस देश का सेंट्रल बैंक होगा, जैसे इंडिया के केस में आरबीआई है, उनके हाथों में कंट्रोल है। लेकिन वहीं पर अगर हम बात करते हैं cryptocurrency की, तो हमने अपनी पिछली वीडियो में बात करी थी कि cryptocurrency को कोई भी कंट्रोल नहीं करता, ये डिसेंट्रलाइज करेंसी होती है। इसके लिए एक्चुअली में दुनिया में लाखों कंप्यूटर्स हैं जो कंप्यूटिंग नेटवर्क्स की तरह काम करते हैं, हर एक ट्रांजैक्शन को नोट्स के रूप में सेव करके रखते हैं, छोटे-छोटे ब्लॉक बनाकर सेव करके रखते हैं, उनकी पूरी लिंकेज हमें पता होती है। लेकिन इसका रखवाला, इसका मालिक एक कोई जना नहीं होता, यानी सेंट्रलाइजेशन नहीं है। तो मतलब मैं आपको ये कहना चाहूँगा कि बिल्कुल उलट है Digital Currency cryptocurrency के। लेकिन मार्केट में ये अफवाह फैलाई जा रही है और कुछ लोगों को ऐसा लगता है कि जो गवर्नमेंट्स की अपनी Digital Currency है वो cryptocurrency की जगह लेने के लिए आ रही है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, दोनों बिल्कुल अलग चीज़ें हैं, दोनों एक दूसरे की जगह कभी भी नहीं ले सकती हैं, दोनों एक दूसरे की जगह बिल्कुल नहीं ले सकती हैं। आइए सेकेंड डिफरेंस की अगर हम बात करें तो जो गवर्नमेंट अपनी करेंसी इशू करती है वो प्राइवेट है, वो गवर्नमेंट की प्रॉपर्टी है, गवर्नमेंट के नेटवर्क पे चलेगी, यानी वो ऐसे एक्सटर्नली सर्कुलेट नहीं हो रही होगी, उसका डेटा, उसकी जानकारी, उसकी सारी डिटेल्स सबके पास नहीं होगी। लेकिन वहीं पर अगर हम crypto करेंसीज की बात करें तो वो पब्लिक नेटवर्क पे होती हैं, या आप तो जानते हैं उसका डिस्ट्रीब्यूटेड लेजर बेस होता है, यानी उसका लेजर बेस जो है वो मिलियन ऑफ कंप्यूटर्स पे होता है और हर कंप्यूटर पे एक एक कॉपी हर एक ट्रांजैक्शन की रहती है, यानी कि बिल्कुल पब्लिक, बिल्कुल खुली किताब वाला माहौल है cryptocurrency का, जबकि बिल्कुल उससे उल्टा प्राइवेट नेटवर्क पे रहने का आ, सवाल है अगर हम बात करें डिजिटल करेंसीज के बारे में। ये जो तीसरा पॉइंट है ये सबसे इंपॉर्टेंट है, परमिशन वर्सेस परमिशनलेस। देखिए, जो सेंट्रल बैंक की करेंसी है वो परमिशनड है, यानी वो सेंट्रल बैंक की परमिशन के साथ आई है, फेडरल गवर्नमेंट की परमिशन और ऑर्डर्स के थ्रू आई है। लेकिन वहीं पर अगर हम बात करें cryptocurrency की तो ये cryptocurrency परमिशनलेस है। परमिशनलेस मतलब इसे किसी की परमिशन की ज़रूरत नहीं है, किसी की आज्ञा से नहीं आई। अगर आप अपनी cryptocurrency लॉन्च करना चाहें तो आप अपनी इंडिविजुअल cryptocurrency लॉन्च कर सकते हैं। जैसे मैं अगर अपना एन जी कॉइन लॉन्च करना चाहूँ, nitin guru कॉइन, तो मैं अपना कॉइन लॉन्च कर सकता हूँ, मुझे कोई रोक नहीं सकता। हाँ, ये बात और है कि कोई उसे खरीदे या ना खरीदे, उसकी मार्केट में क्या वैल्यू हो ये हम नहीं कह सकते, क्योंकि भाई ऑब्वियस सी बात है उसकी डिमांड किस बेसिस पे होगी, क्या इंट्रिंसिक वैल्यू होगी या किस बेसिस पे उसे डिमांड किया जाएगा, इसके बारे में आप कुछ नहीं कह सकते। लेकिन क्या आप इसे लॉन्च कर सकते हैं? द आंसर इज येस, आप उसे लॉन्च कर सकते हैं। लेकिन क्या आप सेंट्रल बैंक की Digital Currency लॉन्च कर सकते हैं?
नहीं कर सकते। मैं एक मानता हूँ कि ये जो परमिशन वाला पॉइंट है ना, इसे बहुत से लोग डिसएडवांटेज के रूप में देखते हैं, लेकिन मैं इसे एडवांटेज के रूप में देखता हूँ। इस वीडियो को पूरा देखिए, मैं इसके साथ इकोनॉमिक एंगल अटैच करके आपको ये समझाना चाहूँगा कि कैसे जो डिजिटल करेंसीज हैं सेंट्रल बैंक की, वो कैसे इकोनॉमिक्स के लिए बहुत बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित हो सकती हैं आने वाले टाइम पे। एक और इंपॉर्टेंट बात है, बहुत से लोग कहते हैं कि जो क्रिप्टो करेंसीज होती हैं वो अनोनमस होती हैं, पता ही नहीं है किसकी हैं, लेकिन मैं इस बात से सहमत नहीं हूँ। एक्चुअली में जो क्रिप्टो करेंसीज होती हैं वो अनोनमस नहीं होती, वो स्यूडोनॉमस होती हैं। इसका मतलब ये होता है कि आप उस इंसान को पहचानते नहीं हो, क्योंकि वो आइडेंटिटी बदल कर, नाम बदल कर अपने किसी लॉगिन आईडी के साथ लॉगिन करता है और उससे क्रिप्टो करेंसीज में डील करता है, खरीदता बेचता है, तो आप उसे नाम से नहीं पहचानते हो। लेकिन क्या इसका मतलब ये है कि आप उसे पहचानते नहीं हो या आप उसे ट्रैक डाउन नहीं कर सकते? आप उसे ट्रैक डाउन कर सकते हो, आप उन्हें पहचान सकते हो। दुनिया में ऐसे एग्जाम्पल्स हैं कि कई बार टेररिज्म फंडिंग के लिए जब क्रिप्टो करेंसीज को यूज़ किया गया तो गवर्नमेंट्स ने उसके अगेंस्ट एक्शन लिया और उन लोगों को आइडेंटिफाई किया गया, पनिश भी किया गया। यानी मैं ये नहीं मानता कि cryptocurrency टोटली अनोनिमस है, ऐसा नहीं है। आपको ये कहना चाहिए कि क्रिप्टो करेंसीज जो है वो स्यूडोनॉमस है। लेकिन वहीं पर अगर हम बात करें सी बी डी सीज़ की, यानी सेंट्रल बैंक की डिजिटल करेंसीज की, तो वो रियल आइडेंटिटी के साथ चलेंगी। जैसे कि आप पेटीएम वॉलेट अपना सेटअप करते हैं या एक बैंक में अकाउंट खोलते हैं तो उसके लिए आप आधार कार्ड, पैन कार्ड वगैरह सारी जानकारी देते हैं। बिल्कुल उसी तरीके से अगर आप सेंट्रल बैंक की digital currency भी अपने वॉलेट में रखेंगे तो उसके लिए आपकी रियल आइडेंटिटी जाएगी, यानी आपका Aadhaar card, PAN card India में ज़रूर लगेगा जब भी इंडिया अपनी cryptocurrency लॉन्च करेगा। आई होप ये पॉइंट भी आपको अच्छे से समझ आ गया है। इसके बाद हम बात करते हैं बेनिफिशियरीज़ की। एक बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है कि सर ये सब क्यों किया जा रहा है, cryptocurrency क्यों की गई, ये तो हमने पिछली वीडियो में जान लिया था, लेकिन ये जो सी बी डी सीज़ है ये क्यों लाए गए? तो आइए हम ज़रा ध्यान से देखते हैं कि जो क्रिप्टो करेंसीज है उनका जो यूजेज है, मैंने आपको बताया था कि बिजनेसेस करना चाहते हैं क्योंकि ट्रांजैक्शन कॉस्ट बहुत कम है, एकदम क्विक ट्रांसफ़र है, ट्रांसफ़र फीस बिल्कुल कम है, बीच में कोई रोड रोड ब्लॉक्स नहीं है, कोई रूल्स नहीं है, कोई रेगुलेशंस नहीं है, गवर्नमेंट बीच में रास्ते में रोड़ा नहीं अटका सकती और ट्रांजैक्शन बहुत स्मूथ और क्विक होती है, इधर से उधर पैसा एकदम क्विकली पहुंच जाता है। तो इस वजह से कई स्पेकुलेटर्स, कई इन्वेस्टर्स और कई बिजनेसेस cryptocurrency में बहुत इंटरेस्टेड हैं। लेकिन अगर हम बात करें अपनी सी बी डी सीज़ के बारे में, सी बी डी सीज़ का मतलब है सेंट्रल बैंक की जो डिजिटल करेंसीज है उसके बारे में अगर हम बात करें तो मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा, क्योंकि एक सेंट्रल कंट्रोल है, गवर्नमेंट कंट्रोल कर रही है, इसलिए गवर्नमेंट डिसाइड करेगी कि इसका बेनिफिशियरी कौन होगा कौन नहीं होगा। अब ये है एक बहुत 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 बड़ी इंपॉर्टेंस सी बी डी सीज़ की। सी बी डी सीज़ मतलब सेंट्रल बैंक की digital currency. देखिए मैं एक बात समझाता हूँ आपको, अब ये थोड़ा सा मैं इकोनॉमिक एंगल ऐड कर रहा हूँ, आप मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा कि क्या ये बात आपको क्लियर हुई या नहीं हुई और आप इस बात से सहमत हैं या नहीं है, ज़रूर लिखिएगा कमेंट्स में। देखिए मैं ये मानता हूँ कि जब कोई भी एक इकोनॉमिक पर्पस स्टार्ट किया जाता है, जैसे कि आपको पता है कि गवर्नमेंट अगर अगर हमारा देश डिप्रेशन में जा रहा हो तो गवर्नमेंट नई करेंसी प्रिंट करके मार्केट में लेके आती है। लेकिन क्या आपको लगता है कि जब गवर्नमेंट उस करेंसी को मार्केट में लेके आती है एंड लोगों के हाथों तक पहुँचने में बहुत क्विक होता है? आंसर इज़ नो, क्योंकि बहुत जगह पे वो पैसा जो है वो अटक अटक के, रुक रुक के, घोटाले होकर बहुत कम पैसा एक्चुअल में बेनिफिशियरीज़ के हैंड्स में आता है। लेकिन अगर भारत भी एक्चुअल में सी बी डी सी लॉन्च कर दे और सक्सेसफुली लॉन्च कर दे तो देखो कितना अच्छा मेथड होगा कि सेंट्रल गवर्नमेंट के थ्रू यानी आर बी आई के थ्रू सीधा पैसा लोगों के वॉलेट्स में आ जाएगा और उस पैसे की इंपॉर्टेंस के साथ साथ उसकी यूजेज को भी डिफाइन किया जा सकता है। यूजेज को डिफाइन करने का मतलब ये है कि मान लो मैं ऐसा देख पाता हूँ कि आने वाले समय में ऐसा ज़रूर होगा कि जो Digital Currency इशू की जाएगी उसका पर्पस स्पेसिफिक हो सकता है। पर्पस स्पेसिफिक होने का मतलब ये है कि अभी क्या है कि मान लो कि कोई गरीब लोग हैं, या एग्जांपल लेते हैं किसी एरिया में कोई फ्लड्स आ गए, अब उस फ्लड के रिलीफ के लिए उस सिटी के सभी लोगों को दस दस हज़ार रुपये गवर्नमेंट रिलीफ दे रही है, लेकिन वो दस दस हज़ार पता चला अभी तो घोटाले में चला जाता है, उनके अकाउंट तक ही नहीं पहुंचता। पर अगर Digital Currency हुई तो डायरेक्ट उनके अकाउंट में पहुंचेगा और डायरेक्ट उनके अकाउंट में पूछेगा। और इसके बाद इसकी यूजेज पे भी आप कंट्रोल्स लगा सकते हैं। जैसे मानो कि गवर्नमेंट ने कहा कि इस पैसे को इस्तेमाल सिर्फ फूड के लिए, मेडिसिन के लिए या एजुकेशन के लिए कर सकते हो, तो उस पैसे को आप यूज़ वहीं कर पाओगे, किसी और काम पे जैसे अल्कोहल खरीदने के लिए या सिगरेट खरीदने के लिए अगर आप जाओगे उस पैसे से तो वो चलेगा ही नहीं। यानी इतना ज़्यादा कंट्रोल गवर्नमेंट एग्जीक्यूट कर सकती है कि उस करेंसी से आपकी यूजेज तक को भी डिफाइन कर सकती है। मैं इसे एडवांटेज की तरह मानता हूँ, कुछ लोग इसे डिसएडवांटेज की तरह मानते हैं, कुछ लोग कहते हैं कि गवर्नमेंट का साया बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएगा, लेकिन मैं कहता हूँ कि उसकी वजह से जो इकोनॉमिक पॉलिसीज़ गवर्नमेंट बनाती है, जैसे अगर कभी देश डूब रहा है, डिप्रेशन में है, तो उसे उठाने के लिए जो गवर्नमेंट पॉलिसी बनाती है, या कभी बहुत ज़्यादा इन्फ्लेशन होती है तो उसे कंट्रोल करने के लिए जब गवर्नमेंट मनी सप्लाई को कंट्रोल करना चाहती है, तो मेरा ऐसा बहुत स्ट्रांगली मानना है कि digital currencies can provide to be an efficient tool of economic planning and economic plans execution, यानी उन इकोनॉमिक प्लान्स को एग्जीक्यूट करने के लिए बेहद बढ़िया काम कर सकती है डिजिटल करेंसीज। और गरीब के हाथ में सच में मेहनत जो उसकी पहुंचनी चाहिए या उसका रिवॉर्ड पहुंचना चाहिए वो ज़रूर पहुंच पाएगा अगर Digital Currency पूरी तरह लॉन्च हो जाती है। तो भाई मैं तो Digital Currency के हक में हूं, क्योंकि Digital Currency लोगों का भी भला कर रही है, लॉ एंड ऑर्डर और टैक्सेशन डिपार्टमेंट्स का भी भला करेगी, क्योंकि एग्जैक्टली इनकम डिफाइन की जा पाएगी, इनकम पता लगाई जा पाएगी, इनकम टैक्स करेक्टली निकाला जा पाएगा, लॉ एंड ऑर्डर में जो घोटाले वोटाले होते हैं उन्हें पहले कंट्रोल किया जा सकेगा, और इसकी अकाउंटिंग और अकाउंटेबिलिटी दोनों बहुत बेहतर रहने वाली है। आप मुझे ज़रूर लिखकर भेजिए कमेंट्स में कि ये वीडियो आपको कैसी लगी और ये जो जानकारी मैंने आप दी है आप इससे सहमत हैं या नहीं है, या आपका क्या विचार है Digital Currency को लेकर, आप ज़रूर शेयर कीजिएगा। मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, इस फाइनेंशियल टूर को आगे बढ़ाते हैं। Take care, all the best. Channel को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियोज़ को लाइक करें और शेयर करें। Take care, bye bye.